Hello everyone, myself dr. Sanskriti Physiotherapist, और आज हम अपनी वीडियो में जानेंगे, समझेंगे कुछ ऐसी बेसिक एक्सरसाइजेस जो कोई भी Paralysis के patient बहुत आसानी से, बहुत कंफर्टेबली perform कर सकते हैं। जनरली Paralysis patients का ये कंसर्न होता है कि डॉक्टर साहब हम exercises कैसे करेंगे, हमें तो सहारे की ज़रूरत पड़ेगी, हम खुद से उठ नहीं सकते, खुद से बैठ नहीं पा रहे हैं, खुद से अपना कोई भी काम नहीं कर पा रहे हैं, तो हम exercises कैसे करेंगे। लेकिन आज जो इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ या जो exercises हम डिस्कस करने वाले हैं वो बहुत ही ज़्यादा सिंपल है और patients उन exercises के दौरान बहुत ज़्यादा कंफर्टेबली भी रह सकते हैं। यानी आपको ज़्यादा किसी का सपोर्ट लेने की ज़रूरत नहीं है, किसी की हेल्प लेने की ज़रूरत नहीं है। बेसिकली हम patients को क्या बोलते हैं कि आप बहुत ज़्यादा चलो, बहुत ज़्यादा वॉक करो, जितना हो सकता है शिफ्टिंग करो, पोजिशनिंग करो। लेकिन हम ये भूल जाते हैं कि जब तक हम अपनी छोटी-छोटी मसल्स की exercises नहीं करेंगे, जब तक हम कोई भी exercises perform नहीं करेंगे, जब तक हम अपनी कोई भी मसल्स को, छोटी-छोटी हमारी जितनी भी मांसपेशियां हैं, जब तक हम उनकी exercises नहीं करेंगे, तब तक ना तो हम अच्छे से वॉक कर पाएंगे, ना ही अपनी कोई भी एक्टिविटीज़ अच्छे से perform कर पाएंगे। लेकिन चैलेंज कहाँ आता है Paralysis patients के लिए कि हम उन्हें सपोर्ट के साथ चलवा देते हैं, हम उन्हें सपोर्ट के साथ पकड़ते हैं, उन्हें धीरे-धीरे वॉक करवाते हैं, लेकिन patients के लिए ये बहुत ज़्यादा टफ हो जाता है, इनफैक्ट पैर उठा के भी रखना। तो आज इस वीडियो में हम यही डिस्कस करेंगे कि कैसे बेड पे बैठे-बैठे या फिर काउच पे बैठे-बैठे आप कौन-कौन से exercises इजीली perform कर सकते हो ताकि आपके वॉकिंग पैटर्न में इंप्रूवमेंट हो, ताकि आप अच्छे से चल फिर पाओ, या फिर एटलीस्ट अपनी जगह से जब भी आप उठने की कोशिश कर रहे हो तो आपकी पैरों की मसल्स आपको पूरा अच्छे से सपोर्ट दें। क्योंकि हम हमेशा Paralysis patient को सपोर्ट पे नहीं छोड़ सकते हैं। हमें patients को ये समझाना होगा, उनके माइंड में ये बात डालनी होगी कि जब तक आप खुद से मेहनत नहीं करेंगे, जब तक आप खुद से exercises perform नहीं करेंगे, जब तक आपको recovery देखने को नहीं मिलेगी। और हमारे जितने भी Paralysis के patients हैं उन्हें घबराने की कोई भी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आप बहुत जल्दी ठीक हो जाएंगे। लेकिन ठीक होंगे कब? जब तक आप खुद से और अच्छे से exercises perform नहीं करेंगे। अभी मैं आपको जो भी exercises बता रही हूँ वो आप सभी को बैठ के करनी है, मैं सिर्फ आपको समझा रही हूँ, आपको बता रही हूँ कैसे exercises perform करनी है। लेकिन मेक श्योर आप जब भी exercises कर रहे हैं तो आप किसी के साथ हों, कोई भी केयर टेकर है, अटेंडेंट्स हैं, उनके साथ रहेंगे और ये exercises उन्हें खुद से करवाएंगे। आप उन्हें असिस्ट नहीं करेंगे, आप उनकी हेल्प नहीं करेंगे, बट हाँ आप उनके साथ खड़े रहेंगे ताकि कोई प्रॉब्लम ना हो, क्योंकि Paralysis patients के लिए बैलेंसिंग की प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा होती है, वो बहुत बार अपनी बॉडी को बैलेंस नहीं कर पाते हैं।
बट कुछ पेशेंट्स ऐसे होते हैं जिनकी रिकवरी बहुत अच्छी देखने को मिलती है, तो वो एक्सरसाइजेस ढंग से perform कर लेते हैं। लेकिन स्टिल आपको उनके साथ रहना है, आपको अपने पेशेंट्स को एक्सरसाइजेस के दौरान, वॉकिंग के दौरान, शिफ्टिंग के दौरान बिल्कुल भी अकेला नहीं छोड़ना है। तो अब हम सबसे पहले एक्सरसाइज जो डिस्कस करेंगे वो यही है, आपको नॉर्मल कंफर्टेबल पोजीशन में बैठना है। अपने बेड के कोने पे आप बैठ सकते हो, एज पे बैठ सकते हो, और सिर्फ आपको करना क्या है, अपने पैरों को ऊपर की तरफ उठाना है, लाइक दिस। पैर ऊपर की तरफ उठाएंगे। अब यहाँ पे हम ये समझेंगे कि Paralysis पेशेंट्स दोनों पैर एक साथ नहीं उठा पाते हैं, तो आपको करना क्या है, आप पहले एक पैर उठाएंगे डाउन, फिर अपना दूसरा पैर उठाएंगे डाउन। इससे क्या होगा, इससे आपकी मेहनत भी कम लगेगी और पेशेंट्स के अंदर कॉन्फिडेंस आएगा। क्योंकि जब भी हम पेशेंट को कोई भी एक्सरसाइज perform कराते हैं और समहाउ उनसे वो एक्सरसाइज नहीं हो पाती है, तो पेशेंट्स बहुत ज़्यादा डीमोटिवेटेड हो जाते हैं। उन्हें ये लगता है कि हम एक्सरसाइज कर ही नहीं पाएंगे क्योंकि हमें लकवे का अटैक आ चुका है, हम ये एक्सरसाइज नहीं perform कर पाएंगे, हम पहले से अपने काम नहीं कर पाएंगे। तो पेशेंट्स को ये समझाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि अगर पहले दो चार दिनों में आपसे एक्सरसाइज perform नहीं हो रही है, कोई बात नहीं, कोई चिंता की बात नहीं है, आप कोशिश करते रहें, आप प्रैक्टिस करते रहें और एक दिन अच्छे से आप एक्सरसाइज perform करना भी शुरू कर देंगे, साथ में हम रेपिटेशंस भी बढ़ाना शुरू कर देंगे। तो हम फिर से एक बार समझेंगे, आप दोनों पैर एक साथ भी उठा सकते हैं लाइक दिस, और हम एक एक करके भी पैर उठा सकते हैं लाइक दिस। आप होल्ड भी कर सकते हैं अगर आप कंफर्टेबल हैं, और हम काउंट भी कर सकते हैं, one two three relax. Now again one two three relax. आप जो भी एक्सरसाइजेस perform कर रहे हैं, आपको ये ध्यान रखना है कि आप ज़बरदस्ती ना करें। अगर आपसे एक्सरसाइज perform नहीं हो पा रही है, अगर आपको बहुत ज़्यादा मेहनत करनी पड़ रही है या फिर आपसे नहीं हो पा रहा है, तो कुछ टाइम के लिए छोड़ दीजिए। अगर पेन बहुत ज़्यादा हो रहा है, अगर एक्सरसाइज करने में दिक्कत बहुत ज़्यादा हो रही है, तो थोड़े टाइम का ब्रेक ले लीजिए। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि आप एक्सरसाइज perform नहीं करेंगे। थोड़ा समय रुक जाओ, पंद्रह मिनट बीस मिनट, उसके बाद फिर से कोशिश करो करने की, क्योंकि जितनी बार आप एक्सरसाइजेस perform करोगे उतना ज़्यादा ईजी हो जाएगा आपके लिए एक्सरसाइज करना, और फिर हम अपने रेपिटेशंस बढ़ा भी सकते हैं। स्टार्टिंग में आपको सिर्फ दस बार पैर उठाने हैं, मतलब एक पैर आपको दस बार उठाना है। नाउ सेकंड, अगर हम दूसरी एक्सरसाइज की बात करें, वो भी बहुत ज़्यादा टफ नहीं है, आपको नहीं उठना, आप सिर्फ बेड पे बैठे बैठे ये सारी एक्सरसाइजेस करोगे। आज की वीडियो में स्पेशली जो मैं बताना चाहती हूँ वो यही है कि पेशेंट्स को डरने की, घबराने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है कि वो खड़े होकर एक्सरसाइज कैसे करेंगे। हम जो भी आज अपनी वीडियो में एक्सरसाइजेस डिस्कस कर रहे हैं वो सिर्फ और सिर्फ बैठ के perform करनी है आपको। तो पहले जो हमने एक्सरसाइज डिस्कस करी वो भी आप बैठ के कर रहे हो, अब जो दूसरी रेपिटेशन करनी है वो हम कैसे करेंगे। सेम आप बेड के कॉर्नर पे बैठे हो, आप एज पे बैठे हो, आपको सिर्फ अपना पैर जमीन के सहारे आगे की तरफ ड्रैग करना है लाइक दिस।
बैठे हुए हैं, कोई दिक्कत नहीं होगी। आप अपने पलंग को, अपने बेड को साइड से पकड़ भी सकते हैं, क्योंकि पेशेंट्स को बहुत बार दिक्कत होती है या फिर उन्हें बहुत पेन कट, क्योंकि पेशेंट्स को बहुत बार दिक्कत होती है और उन्हें गिरने का भी डर रहता है। तो केयर टेकर्स भी हमेशा पेशेंट्स के साथ रहेंगे और पेशेंट अपने बेड की एज को पकड़ भी सकते हैं, ग्रिप भी कर सकते हैं। अब हम ये पैर आगे लेके आए हैं, अब सेम हमें वापस पीछे लेके आना है। आपको पैर हवा में नहीं उठाना है, ज़मीन से टच करके ही पैर आगे लेके जाएंगे, ड्रैग करेंगे और वापस ज़मीन से टच करते ही पीछे लेके आएंगे। ना ऑपोजिट लेग वापस से आगे एंड then पीछे। अब आप सोच रहे होगे ये तो इतनी इजी exercises है, इन्हें तो कोई भी कर लेगा, लेकिन हम किसके लिए कंसर्न है? Paralysis पेशेंट्स के लिए। और Paralysis पेशेंट्स के लिए बहुत ज़्यादा टफ हो जाता है अपना पैर थोड़ा सा हिलाना भी। तो अगर पेशेंट्स ये exercises करते हैं, अगर ये exercises में कंफर्टेबल हो जाते हैं, रिपीटेशंस बढ़ा लेते हैं, तो पेशेंट्स के लिए बहुत ज़्यादा ईजी हो जाता है वॉकिंग करना। क्योंकि हमारा मेन फोकस क्या है और जनरली पेशेंट्स का भी मेन फोकस क्या है कि डॉक्टर साहब हम अपना बेड छोड़ के कब खड़े हो सकते हैं, हम कब चल सकते हैं। तो पेशेंट्स के लिए जितने भी केयर टेकर्स हैं, रिलेटिव्स हैं, जितने भी अटेंडेंट्स हैं, उनके लिए ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि आप पेशेंट को हल्की हल्की exercises कराते रहें, आप पेशेंट्स का पैर थोड़ा थोड़ा मूव करते रहें ताकि उन्हें आगे जाके बहुत ज़्यादा दिक्कत ना हो और चलने में भी बहुत ज़्यादा परेशानी ना हो। अब हम बात करते हैं last and the third exercise, वो भी आपको बैठ के ही करनी है। लेकिन अभी तक हम क्या कर रहे थे, हमारे पैर सिर्फ ज़मीन तक ही थे, ज़मीन के सहारे से हमने सारी एक्सरसाइज करी है। लेकिन अब आपको अपना पैर ज़मीन से ऊपर की तरफ उठाना है। सेम वैसे ही आप बेड पे बैठे हैं, एज पकड़ा हुआ है आपने, और सिर्फ करना क्या है, आपको पैर ऊपर की तरफ उठाना है, like this. Relax, now again relax. अब इससे होगा क्या, जब भी आप अपने बेड का कॉर्नर पकड़ते हो, एज पकड़ते हो, तो आपको थोड़ा बहुत सपोर्ट मिलता है, आपकी बॉडी थोड़ी कंफर्टेबल हो जाती है, थोड़ी सी रिलैक्स्ड हो जाती है और आप ये एक्सरसाइज आराम से कर पाओगे। वन टू। लेकिन अब फिर से वही बात, Paralysis पेशेंट्स के लिए एक्सरसाइज बहुत टफ है। तो आप क्या करेंगे, आप थोड़ा सा सपोर्ट ले सकते हो, आपके अटेंडेंट्स आपको थोड़ा सा सपोर्ट दे सकते हैं, लेकिन ध्यान क्या रखेंगे, थोड़ा सा सपोर्ट, बहुत हल्का, बहुत माइन्यूट, सिर्फ टू फिंगर सपोर्ट, मतलब पेशेंट्स के पैर के नीचे सिर्फ आपको दो फिंगर्स लगानी है और दो फिंगर्स से ही सपोर्ट देना है। क्योंकि हमें ये Paralysis पेशेंट्स को ये भरोसा दिलवाना है, हमें उन्हें कॉन्फिडेंस दिलवाना है कि वो exercises खुद से perform कर सकते हैं, उन्हें किसी की ज़रूरत नहीं है। क्योंकि बहुत लेटर स्टेजेस तक इनिशियली patient पैसिव exercises करते हैं, बहुत अच्छी बात है, लेकिन बहुत बाद तक भी पेशेंट्स अपने थेरेपिस्ट पे डिपेंडेंट रहते हैं, अपने डॉक्टर्स पे डिपेंडेंट रहते हैं, केयर टेकर्स पे डिपेंडेंट रहते हैं कि कोई उन्हें exercises perform करवाए। लेकिन हकीकत में वो exercises इतनी ज़्यादा टफ नहीं होती हैं कि पेशेंट खुद से perform ना कर पाए।
आई होप वीडियो में मैंने जो भी बातें बताई हैं, जो भी एक्सरसाइजेस बताई हैं, वो आप सभी को समझ आई होंगी। अगर वीडियो के रिगार्डिंग कोई भी क्वेरी है या फिर आपको और कोई एक्सरसाइजेस जाननी है, समझनी है, तो आप डायरेक्टली आके SRIAAS में मुझसे भी मिल सकते हैं या फिर हमारे डॉक्टर्स के साथ आप फ्री ऑफ कॉस्ट कंसल्ट भी कर सकते हैं। उसके अलावा अगर आपको और भी कोई दिक्कत है, कोई और परेशानी है, तो आप कमेंट सेक्शन में भी कमेंट कर सकते हैं, अपनी क्वेरीज, अपनी प्रॉब्लम्स पूछ सकते हैं। Thank you so much.